हेलो एवरीवन, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो आज इस वीडियो में हम एक anubhav lekhan करेंगे। आज हम करेंगे cricket match का anubhav lekhan कि आप क्रिकेट का मैच देखने गए हैं एंड वहाँ पर आपने क्या-क्या देखा, कैसे आप अपने अनुभवों को एक्सप्लेन करेंगे। तो इसका एग्ज़ाम में आने का काफ़ी चांस है, ठीक है। एंड आपके सिलेबस में भी गिवन है ये क्रिकेट के मैच के ऊपर, बाज़ार के ऊपर, इन सब के ऊपर anubhav lekhan। तो प्रीवियस वीडियो में हमने anubhav lekhan के कुछ नियम जाने थे कि कैसे एक अच्छा anubhav lekhan लिखा जा सकता है। आज इस वीडियो में हम cricket match का एक anubhav lekhan पढ़ेंगे ताकि आपको आइडिया मिल सके कि इस तरीके का anubhav lekhan आपको अपने एग्ज़ाम के लिए लिखना होगा, ठीक है, वो आपको आइडिया मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए ताकि हमारी हर वीडियो की अपडेट आपको टाइम में मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। cricket match, cricket match का anubhav lekhan देखिए किस तरीके से आप लिख सकते हैं। सबसे पहले तो आप ये बताएंगे कि क्रिकेट का खेल जैसा कि सबको पसंद होता है वैसे ही आपको भी पसंद है, ठीक है। क्रिकेट का खेल सभी को पसंद होता है। जब मैं छोटा था तो प्लास्टिक के बल्ले से घर में छोटे भाई तथा दोस्तों के साथ खेलता था। बड़ा हुआ तो क्रिकेट का शौक मुझे लग गया। तो जैसे हमने anubhav lekhan के कुछ नियमों में पढ़ा था कि जब आप anubhav lekhan करेंगे तो उसमें आप अपनी कुछ पास्ट की बातें भी ऐड कर सकते हैं। जैसे इसमें ऐड किया गया है कि anubhav lekhan जैसे सबको पसंद होता है वैसे ही मुझे पसंद है। एंड जब मैं छोटा था तो प्लास्टिक के बल्ले से क्रिकेट खेला करता था। तो इसमें पास्ट की बात को भी ऐड कर दिया गया है, बचपन की बात को इसको इसमें ऐड कर दिया गया है। तो आप भी जब anubhav lekhan करेंगे तो आप अपने बचपन की कोई बात भी लिख सकते हैं जो उससे रिलीवेंट हो, रिलेटेबल हो, ठीक है। बड़ा हुआ तो क्रिकेट का शौक मुझे लग गया। स्कूल जाकर मैंने क्रिकेट ज्वाइन किया। मैं पीली बिल्डिंग पहाड़गंज नई दिल्ली में पढ़ता था। अब देखिए यहाँ पर स्कूल भी बता रखा है क्योंकि स्कूल का यहाँ पर जिक्र आया है कि जब मैं स्कूल जाता था तो मैंने क्रिकेट ज्वाइन किया, ठीक है। तो जब स्कूल का जिक्र आया है तो आपको ये भी बताना होगा कि आप कौन से स्कूल में पढ़ते हैं। तो यहाँ पर नाम दिया है कि पीली बिल्डिंग पहाड़गंज, ठीक है। 30 सितंबर 2023 को हमारे स्कूल का cricket match Ramjas school Karol Bagh की टीम से हुआ। दोनों टीमें तैयार थीं। रामजस स्कूल का ग्राउंड था, उन्हीं के स्कूल के टीचर रेफरी की भूमिका निभा रहे थे। अब इसमें क्या बताया, इसमें यह बताया है कि क्रिकेट का मैच हुआ, ठीक है। अब इसमें, अ, वो नहीं बताया कि आप क्रिकेट देखने गए हैं। इसमें cricket match देखने का anubhav lekhan नहीं लिखा है। इसमें सिंपली ये anubhav lekhan लिखा है कि cricket match उन्होंने खुद खेला। तो आपके एग्ज़ाम में भी जिस तरीके से आएगा वो आपको देख लेना है। दो तरीके से आ सकता है, एक तो ये आ सकता है कि आप क्रिकेट का मैच देखने गए, वहाँ का दृश्य है, उसका anubhav lekhan लिखिए, या फिर ये भी आ सकता है कि आपने खुद क्रिकेट खेला, ठीक है। तो आप दोनों में से कैसे भी कर सकते हैं इसको, दोनों सही है।
अब इसमें ये बताया हुआ है कि अब देखिए इसमें डेट भी मेंशन है, अगर आप तारीख भी लिख देंगे तो ज़्यादा बेटर रहता है, ठीक है। अपनी मर्ज़ी से आप कोई भी तारीख बनाकर लिख सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा हमारे कप्तान शुभम ने टॉस जीतकर पहले बॉलिंग करने का फैसला लिया। बॉलिंग की रणनीति तैयार थी। यह मैच सरकारी स्तर पर दिल्ली स्टेट का फाइनल cricket match था, जो कि 20-20 ओवर का होना निश्चित था। अब यहाँ पर आपको जो क्रिकेट में पारिभाषिक शब्दावली यूज़ होती है, जैसे ओवर, फाइनल, बॉलिंग, बैटिंग, ये सब आपको पता होना चाहिए, ठीक है। रेफरी, क्योंकि अगर आपको ये नहीं पता होंगे तो आप अच्छे से इस पर anubhav lekhan नहीं लिख पाएंगे, ठीक है। तो आप ये देख लीजिए, इससे आपको एक आइडिया मिल जाएगा कि हाँ इस तरीके का anubhav lekhan आपको लिखना है। हो सकता है क्रिकेट नहीं तो हॉकी के ऊपर आ जाए, ठीक है, या फिर हो सकता है बैडमिंटन के ऊपर आ जाए, किसी के भी ऊपर आ सकता है, किसी भी टॉपिक पर आ सकता है anubhav lekhan लिखने के लिए। तो आपको हर चीज़ के लिए प्रिपेयर रहना होगा, ठीक है। तो नेक्स्ट देखते चलिए। रामजस स्कूल की टीम पंद्रह ओवर में केवल 113 रन ही बना पाई थी। अब यहाँ पर देखिए ये जो शब्द है 113 रन, इसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। आधे घंटे का ब्रेक था, बल्लेबाजी की बारी हमारी थी। यहाँ पर बैटिंग को hindi में बल्लेबाजी कहा गया है, ठीक है। हमारे कैप्टन सबसे पहले अपने ऑलराउंडर खिलाड़ी विवेक व सुमित को बल्लेबाजी के लिए उतारा। हमारा खिलाड़ी, खिलाड़ी यानी कि प्लेयर, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स है जो आपको पता होने चाहिए, ठीक है। क्योंकि anubhav lekhan आएगा तो उसमें आप इंग्लिश के वर्ड्स तो यूज़ नहीं कर सकते, आप वहाँ पर अगर प्लेयर लिख देंगे तो गलत हो जाएगा, तो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अ, इसके अलावा यहाँ पर देखिए हमारा खिलाड़ी विवेक जो गेंदबाजी करते हुए पिछली पारी में उनके छः विकेट ले चुका था। अब यहाँ पर विकेट शब्द भी यूज़ हुआ है, है ना, एंड पारी शब्द भी यूज़ हुआ है। तो अगर आप क्रिकेट की शब्दावली का यूज़ करेंगे तो बहुत ज़्यादा बेटर रहेगा। तो जो आपके एग्जामिनर होंगे, जो चेक करेंगे, उनको ये लगेगा कि हाँ आपको नॉलेज है, तो इससे थोड़ा अच्छा इंप्रेशन पड़ता है। तो आपको इसकी शब्दावली भी याद होनी चाहिए, क्योंकि जब ये टॉपिक सिलेबस में गिवन है तो हो सकता है ये आ जाए एग्ज़ाम में भी, ठीक है। इसके अलावा देखिए विवेक ने जाते ही पहले ही बॉल पर छक्का लगा दिया, यानी कि सिक्स, जो सिक्सर होता है उसको hindi में छक्का बोला जाता है, ठीक है। लेकिन विवेक को छोड़कर एक एक करके हमारे नौ खिलाड़ी आउट हो गए, मतलब कि खेल में वो हार गए, ठीक है। तो ये आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका, आप पढ़ लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, तो पता होना चाहिए आपको, ठीक है। ये देखिए ये यहाँ तक है। लास्ट में आप ये चीज़ वो लिख दीजिएगा कि ये जो यादें हैं वो मैं कभी भुला नहीं पाऊँगा, ठीक है। वो जो यादें थी उनसे आपको हमेशा याद रहेगी, वो यादें आपको, एंड ये यादें मैं कभी नहीं भुला पाऊँगा। तो ये लाइन आप अगर anubhav lekhan में लिख देंगे तो ये एंडिंग में सही रहती है ये लाइन, ठीक है। हमेशा ये लाइन एंड में ही लगाई जाती है।
anubhav lekhan के, तो ज़्यादा बेटर इंप्रेशन पड़ता है, ठीक है। तो ये यहाँ तक है, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका एंड पढ़ लीजिएगा।